हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Kiffayat Jaffri, आप लोग मुझे जानते हो। आज मैं बात करूंगा rights of plumbers and rights of customers. अगर हम पहले बात करेंगे राइट क्या है plumber का, राइट मीन्स इख्तियारात, हक, HAQOOK। तो उसकी हुक, HAQOOK है ये चीज़ कि पूछने का dukandar से कि क्या ये चीज़ जो आप मुझे देते हो क्या ये लगाने के लायक है या नहीं है। क्या मतलब ऐसा है कि आज के आज उल्टा ही चलता है। पहले मैं बताऊं, आज उल्टा ही चलता है। आज plumber को कहते हैं नहीं जी आप साइड में रहो, मुझे customer से डील करनी है। जिगर मेरा dukandar जो है, dukandar को पहले अपने आप का देखो, उसके बाद plumber के पास जाओ। Plumber is executive job, plumber is a supervision of, uh, working. So आज मैं इसलिए आज मैं बात ही करूंगा प्लम्बरों के लेके कि plumber क्या होता है, प्लम्बरों को rights क्या है। Plumber को rights है, सबसे पहली बात plumber को हक है जानना कि मैं जिस कंपनी का ये सामान लगाता हूं क्या ये ऑथेंटिक है कहीं पे। Plumber को ये हक है जानना मैं जिस dukandar से सामान लेता हूं क्या मुझे ये वैलिड बिल देता है। Plumber को हक है ये जानना कि मैं, मुझे कौन सा चीज़ लगेगा कौन सा नहीं लगेगा। Plumber को ये हक है जानना कि वो जिस दुकान से सामान लेता है वहाँ पे क्या सिचुएशन है, क्या वो सामान गंदगी में तो नहीं पड़ी है जो हम अंदर जहाँ घर में हम लगाने के लिए जा रहे हैं, अगर वो कहीं कूड़े का हिस्से में वो उठा के दे देगा इस घर वाले को। घर वाले को पता नहीं होता ना कि कौन सा सामान क्या चीज़ है। अगर आप लोग यकीन नहीं करोगे कि कस्टमरों को आज के टाइम पे पता ही नहीं है कौन सी कंपनी क्या चीज़ बनाती है। पता है किसको? Plumber को। Customer पता है क्या करते हैं? Customer आज के कलर से जानते हैं। इनको ये इससे मतलब नहीं है ये कौन सी कंपनी का है ना, उनको मतलब है ये वाइट है, शायद ये ब्रांड है। लेकिन मैं यहाँ पे ये चीज़ क्लियर करता रहूँ, करता जाऊँगा, एक ही कलर का हज़ारों कंपनियाँ बनाते हैं। कलर पे डिपेंड ना करिए, plumber पे भरोसा करना होगा, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी वो plumber को होता है, आपके सर पे तो नहीं है ना। अगर आप मुझे customer देख रहे हैं, आपके सर पे रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। You should trust up to plumber because plumber is technical. You don't, you are not technical person. Plumber is technical person. Plumbers know what is the right and what is the wrong in market. Dukandar की बात मैं करूं तो dukandar क्या बोलेगा?
किसी दही बेचने वाले आज तक बोला कि मेरा दही खट्टा है? यही सेम हालत है दुकानदारों की। मैं ये नहीं कहूँ कि दुकानदार आपको अच्छा चीज़ दे देगा। ज़्यादातर मैं बात करूँ, दुकानदार अगर देखूँ 99% आपको बाजी करने की कोशिश करेगा, लेकिन यही plumber होता है जो बाजी नहीं करने देगा आपको। Customer को भी हक है पूछना, मैं जिस कंपनी का ये सामान लगाता हूँ इसको rights हैं। हाँ, he will ask दुकान shopkeeper, he can ask, why not. Shopkeeper को गुस्सा नहीं आना चाहिए इस बात पे। Customer को भी हक है पूछने का कि मैं जिस कंपनी का सामान लेने जा रहा हूँ इसकी क्या गारंटी है, क्या वारंटी है। और दूसरी रही बात, यहाँ पे पिछले दिन मेरे मेरे साथ ये इंसिडेंट हुआ, मैंने किसी को कॉल किया कि मुझे I W C चाहिए, इंडियन सीट, बहुत सारे इसमें ज़बानों अलग अलग ज़बाने में हैं, अलग अलग नाम रखते हैं, तो इंशाल्लाह आगे क्लियर हो जाएगा सारा। तो इंडियन टॉयलेट जो है वो उसके लिए मैंने कॉल किया, तो वो वहाँ से कहने लगा कि इसकी कौन सी गारंटी होती है, वारंटी होती है। जिगर मेरा, अब देखो कौन सी कंपनी देती है, जो कंपनी देती है उसी का लगाओ। आपको मानो आपको विदाउट वारंटी हज़ार का मिल गया, आपको गारंटी वाला बारह सौ का मिल गया, आपके लिए क्या बेहतर रहेगा? ये आपको सजेस्ट करेगा plumber, क्योंकि plumber वो चीज़ होता है जिसको पता होता है कि कल को मुझे ही पकड़ेगा पहले। Plumber के सर पे जिम्मेदारी होती है। आप customer देख रहे हैं ना, पब्लिक देख रहे हैं ना मेरे, तो प्लम्बरों पे भरोसा कर लो। पता है क्यों? कल को रात में फॉल्ट आ गया तो plumber plumber को ही आना पड़ेगा सामने, customer कम दुकानदार तो नहीं आएगा ना। दुकानदार ने अपने पैसे लगा दी जेब में, खुदा के हवाले आप और मैं। और मुझे कॉल्स आते हैं, क्योंकि मैं पब्लिक से रिलेटेड रहता हूँ ज़्यादातर, मुझे बहुत सारे प्लम्बरों की कॉल्स आते हैं कि एक एक plumber तीन तीन लाख का सामान लेता है पीपीआर का, उसके बाद वो मशीन उसको नहीं दे पाता है, ये दुकानदार उसको मशीन प्रोवाइड नहीं करता है। मैं यहाँ पे एक चीज़ वाज़ेह करके चलूँ इस video के ज़रिए से कि अगर कोई customer, कोई plumber दस हज़ार का सामान लेगा, उसको मशीन प्रोवाइड करना होगा। हाँ, क्राइटेरिया क्या है इसका? क्राइटेरिया है कंपनी का पचास हज़ार पे एक मशीन। जो कंपनी नहीं दे देगा ना तो मैं मैं दे दूंगा आपको, मेरी चॉइस पे कंपनी लगा दो, मेरे कहने पे आप लोग कंपनी का पीपीआर का कंपनी लगा दो, एक तो गारंटी दे दूंगा पचास साल की, दूसरा दे दूंगा आपको मैं पचास हज़ार रुपये पे मशीन। नहीं दे देगा दुकानदार, उसके खिलाफ मैं एफआईआर करूंगा, जिस कंपनी को मैं अनाउंस करूंगा। अगर आप लोग इसमें इसके लिए रेडी हो तो हाँ, हमें कोई इशू नहीं है। मैं आपको दिखाऊंगा सच्ची रास्ता, पचास साल की गारंटी और पचास हज़ार रुपये पे मशीन।
अगर अब क्राइटेरिया है कि एक लाख रुपए जो सारे दुकानदार कहते हैं, जबकि कंपटीशन में आ गए आप सारे कंपनियां, तो अब दूसरे कंपनी ने अनाउंस किया कल मेरे सामने कि हम पचास हज़ार रुपये ही दे देंगे। ये रियलिटी है, मैं हवा में बात नहीं करता हूँ। तो अब अगर आप दुकानदार हैं, आपने इसको ये सामान दिया, मान लिया ये मेरे जैसे plumber है या एग्जीक्यूटिव plumber है इलाके का, इसके पास हज़ारों मशीनें होंगी, जिस कंपनी का आपने इसको पीपीआर दिया, क्या इसके पास इस कंपनी का मशीन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? अगर इसके पास नहीं है, ये अगर आप दूसरी कंपनी की मशीन से काम करेगा, क्या कल आपकी ये कंपनी इसको रेस्पॉन्सिबल रहेगा इसके लिए? सबसे पहले बदकिस्मती की अगर मैं बात करूं यहाँ पे हमारे, अ, इंडिया में, तो यहाँ पे जो हार्डवेयर वाल-, वाले हैं इनको खुद नहीं पता कि हम क्या बेचते हैं। इसलिए ये जो शॉपकीपर्स हार्डवेयर वाले जो बहुत बड़ी एक, अ, मार्केट बनी हुई है, बहुत सारी जगह कॉम्प्लेक्स में बड़ा बड़ा है माल, लेकिन they are blind, they don't know what we what we are, uh, buying selling. And कस्टमरों की बात मैं करूँ, उनको तो ऑलरेडी पता ही नहीं है हम क्या लाते हैं। तो मैं यहाँ पे आप सारे भाइयों को, जितने भी PLUMBERS मेरे देख रहे हैं या जितने भी मेरे पब्लिक मुझे देख रहे हैं, इस video को देखेंगे, तो सबसे पहले आप लोग इसको शेयर कर लीजिएगा। दूसरी बात कि अपनी डिग्निटी को बनाए रखें। कहीं पे भी अगर आप लोगों को दुकानदार टॉलरेट करने की कोशिश करेगा, टॉलरेट समझते हो कि आपको गुस्सा करने की कोशिश करेगा, मिसबिहेवियर करने की कोशिश करेगा, आपको इस रास्ते से अपना राइट्स को, आ, अगर आपके जो राइट्स है उन राइट्स को वो मारने की कोशिश करेगा, तो you should call me, I will see उस दुकानदार और मैं जानूंगा। फिर आपको कुछ नहीं करना है, क्योंकि आप मेरा भाई है, मैं plumber हूं, आप plumber हैं। अगर customer के साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है कहीं पे, तो they will call also, we will help them. हम इसी के लिए बनी है। ये वीडियोस बनाने का मेरा मेन मकसद ये है कि ग्राउंड पे सिचुएशन चेंज हो जाएगा, क्योंकि मैं घर घर नहीं जा पहुँचूँगा, मैं video के ज़रिए घर घर पहुँचता हूँ। तो customer को भी पता होना चाहिए कि हमारा क्या राइट्स हैं। अब रही बात क्रेडिट लेने की, मैंने खुद देखा ये चीज़ कि उधार लेना होता है, कहीं मजबूरी होती है इंसान की, तो ये दुकानदार मजबूरी का फ़ायदा लेता है। क्यों लेगा फ़ायदा? इसको मरना नहीं है। वहाँ पे अगर आप लोगों को लगेगा कि इस दुकानदार ने मेरे साथ कुछ गलत किया, तो कंज्यूमर कोर्ट है, कंज्यूमर कोर्ट के पास जाओ, अपना राइट्स मांगो, राइट्स मांगना सीखो, राइट्स लेना सीखो।
मेरे वीडियो बनाने का तभी फ़ायदा है जब ग्राउंड पे आप लोग वीडियो को देखोगे और देखने के बाद आप लोग इस पर काम करोगे, तभी जाके ये दुकानदार को जो है ना करप्शन, आगे मैं बहुत बड़ा एक एक्सपोज करूंगा इन दुकानदारों को कि कौन सी कंपनी कितना परसेंटेज आपको एडवांटेज देती है, डिस्काउंट देती है, फिर दुकानदार कितना मारता है। मैं अगर यहाँ पे बात करूँ, अगर श्रीनगर में कोई चीज़ दस रुपये का है तो कुपवाड़ा में ये पचास रुपये का कैसे पहुँचा, या वहाँ कुलगाम में ये पचास रुपये का कैसे पहुँचा? जब श्रीनगर में दस रुपये का है तो वहाँ पे बारह रुपये का भेजो। ये सारा चीज़ मैं हेल्प कर दूंगा इंशाल्लाह इन चीज़ों में, क्योंकि मुझे इतना पता है कि आप लोगों को किसी भी सूरत में मुझे हेल्प करना है। दुकानदार मेरा घर नहीं चलाता है, घर चलाने वाला मेरा ऊपर बैठा है, उसके बाद मुझे आप लोगों के भरोसा है। आप लोग हैं तो मैं हूँ, आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहिएगा इंशाल्लाह आगे के लिए। मैं बहुत कुछ आप लोगों को सिखाऊंगा, लेकिन चलते चलते इस वीडियो के अंत में मैं एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि plumber is build of nation, plumber is totally independent, plumber किसी पे ऊपर डिपेंडेबल नहीं है, plumber is totally independable. Plumber मर्जी है plumber की, चाहेगा जाएगा काम पे, नहीं चाहेगा नहीं जाएगा काम पे, वो डिपेंड करता है customer कैसा बिहेवियर करेगा। तो आप लोगों को भी सोचना है, मिसबिहेवियर नहीं करना है इन कारीगरों के साथ, क्योंकि plumber is essential technical इस मकान में होता है। Plumber के बगैर आपका मकान सही नहीं हो जाएगा। अगर मान लिया, बाकी मैं इंशाल्लाह एक्सप्लेन करते जाऊंगा आगे के लिए। अभी मैं ज़्यादा video बड़ा हो जाएगा तो मैं अभी ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा, तो मैं इतना कोशिश करूँगा आपको कि इस video को आप शेयर कर लो ताकि अपना rights हर किसी को मांगने का मौका मिले।